Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. तो आज का जो वीडियो है, इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका Bsc part one, Bsc part one और आपका ये सेमेस्टर भी कौन सा रहने वाला है, फर्स्ट, ठीक है। Bsc part one first semester के लिए इसमें हम जूलॉजी पढ़ेंगे, जिसमें जिसमें कि हम एमसीक्यूज की बात करेंगे, ठीक है, जूलॉजी। तो जूलॉजी का सिलेबस आपने देखा ही होगा, आपको इसमें क्या क्या पढ़ना है जूलॉजी के अंदर। तो इसमें आपको पढ़ना है साइटोलॉजी, साइटोलॉजी एंड जेनेटिक्स पढ़ना है आपको, जेनेटिक्स पढ़ना है। उसके बाद आपका आ जाता है इन्फेक्शियस डिसीज, क्या आता है, infectious disease, S E A S E. तो ये आपका सिलेबस है फर्स्ट ईयर के लिए, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर के लिए। तो आज हम ये हमारे इसको आठ यूनिट में डिवाइड कर दिया गया है, किसमें, फर्स्ट टू एट यूनिट में इसको डिवाइड कर दिया गया है, जिसमें आज हम फर्स्ट से लेकर फोर्थ यूनिट तक के सभी के एमसीक्यूज के बारे में बात करेंगे, ठीक है। फर्स्ट से लेकर फोर्थ यूनिट के एमसीक्यूज तक इसमें हम कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम किसी भी टॉपिक को, मतलब ये इसमें जो दे रखा है, जो क्वेश्चन दे रखे हैं, उनमें जो टॉपिक्स पूछे जाते हैं तो बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, आप उनको जो है लॉन्ग क्वेश्चन कराएंगे, इसमें शॉर्ट कराएंगे, वेरी शॉर्ट कराएंगे, वहाँ से आप इनको पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो लॉन्ग क्वेश्चन या वेरी जो शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं उनसे ही हमारे ये ऑब्जेक्टिव बन जाते हैं, ठीक। तो और साथ ही बताना चाहूँगा आपको, मतलब जो हम आज वीडियो पढ़ रहे हैं इसका अगर आपको पीडीएफ फॉर्म चाहिए, ठीक है, तो उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, और अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है जीवद्रव्य कला, ठीक है, जीवद्रव्य कला। तो हमारे हैं कि आज ऑब्जेक्टिव टाइप, ठीक है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न। पहला क्वेश्चन कह रहा है जीवद्रव्य कला यानी कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन को इकाई झिल्ली किस वैज्ञानिक ने कहा था? प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है, जीवद्रव्य कला, सभी जीवों के अंदर जो द्रव्य भरा होता है उसके सबसे बाहर एक लेयर होती है, उसी को इकाई झिल्ली कहा था। वो किसने कहा था? ये थे हमारे रॉबर्टसन, ठीक है। तो पहला आंसर हो जाएगा हमारा पहले क्वेश्चन का। दूसरा कह रहा है लिपिड का संश्लेषण सबसे अधिक कहाँ होता है? तो ये लिपिड का जो संश्लेषण होता है वो सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? वो सबसे ज़्यादा आपका होता है एस ई आर में। कहाँ होता है? एस ई आर में, ठीक है। ये आपको दूसरा वाला ध्यान रखना है, क्या हो जाएगा? एस ई आर। तो इसका मतलब होता है स्मूथ, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्या हो जाएगा? स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो आपका सी एस बी आंसर हो जाएगा। सबसे ज़्यादा जो होता है लिपिड का निर्माण कहाँ होता है? स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। अब आपको बताना है इनमें से कौन सा जोड़ा है, कौन सा पेयर है जो सुमेलित नहीं है, यानी कि मैच नहीं खा रहा है। तो आपका यहाँ पर हो जाएगा बी ऑप्शन, यानी कि large central vacuole animal cells, यानी कि जो लार्ज सेंट्रल वैक्यूल होता है ये एनिमल सेल्स में नहीं पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है हाइड्रोलेजिस, यानी कि हाइड्रोलिसिस जल अपघटनी, यानी कि जल का अपघटन एंजाइम उपस्थित होता है। कहाँ उपस्थित होता है ये हाइड्रोलिसिस एंजाइम, जल अपघटनी एंजाइम एंजाइम कहाँ उपस्थित होता है? तो ये आपको मिलेगा लाइसोसोम में देखने को, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद फिफ्थ है हमारा, वह कोशिकांग जो प्रोटीन ग्लाइकोसाइलेटिन में भाग लेता है, ग्लाइकोसाइलेटिन में कौन भाग लेता है ये कह रहा है, तो इसमें हो जाएगा आपका सी आंसर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। सिक्स कह रहा है एंडोमेम्ब्रेन तंत्र का घटक नहीं है, तो एम्बो एंडोमेम्ब्रेन तंत्र का घटक कौन सा नहीं होगा हमारा, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होगा, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया का काम होता है किसी कोशिका को ऊर्जा प्राप्त करना, यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया को हम क्या कहते हैं, पावर हाउस, क्या कहते हैं, power house of any cell, ठीक है। तो ये क्या होता है, पावर हाउस होता है जो कि सेल को ऊर्जा प्रदान करता है, ठीक है। इसका मेम्ब्रेन से यानी कि मस्तिष्क से कोई लेना देना नहीं है, मस्तिष्क होता है न्यूक्लियस के अंदर। नेक्स्ट कह रहा है मलेरिया परजीवी का जीवन चक्र किस वैज्ञानिक ने खोजा था? तो मलेरिया परजीवी का जीवन चक्र जो खोजा था वो हमारे वैज्ञानिक थे रोनाल्ड रॉस। कौन से थे? रोनाल्ड रॉस। तो आंसर आपका फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है सालिम अली का संबंध किनके अध्ययन से? तो सालिम अली का संबंध किनके अध्ययन से है? इन्होंने पक्षियों का अध्ययन किया था, तो क्या हो जाएगा आंसर सी हो जाएगा आपका, सालिम अली का अध्ययन पक्षियों के संबंध, पक्षियों से संबंधित था, ठीक है। कोशिका की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो कोशिका की खोज आपके रॉबर्ट हुक ने की थी, ठीक है। किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने, ठीक है, 1965 में, और सॉरी 1665, सोलह सौ पैंसठ में, नॉट नाइनटीन, सोलह सौ पैंसठ में रॉबर्ट हुक ने जो है कोशिका की खोज की थी। नेक्स्ट हमारा कह रहा है कि कोशिका शब्द किसने प्रतिपादित किया था? भाई खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने। और ये जो शब्द था कोश, कोशिका, वो किसने दिया था? वो भी हमारा रॉबर्ट हुक ने ही दिया था, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है टेन, कह रहा है जीव द्रव्य है, जीव द्रव्य है प्रोटोप्लाज्म। तो प्रोटोप्लाज्म क्या होता है ये आपसे पूछ रहा है, तो हम कह सकते हैं प्रोटोप्लाज्म हमारा एक कोलाइडल विलयन होता है। कोलाइडल विलयन वो विलयन होते हैं जैसे जिनके कण हम मतलब अपनी आंखों से नहीं देख पाते, लेकिन वो थोड़ा विलयन हमारा कैसा होता है, गाढ़ा होता है, ठीक है। जैसे हम बात करें गोंद का विलयन, आप गोंद का विलयन ले लो, आप दूध ले लो, दूध ले लो आप, ये सभी क्या हैं, ये सभी हमारे कोलाइड होते हैं, ठीक है, कोलाइड विलयन।
नेक्स्ट कह रहा है जीवद्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, किस वैज्ञानिक ने कहा था? Protoplasm is the physical basic of life, ये किसने कहा था? जीवद्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, ये कौन से वैज्ञानिक ने कहा था? तो भैया ये कहा था हक्सले ने। किसने कहा था? हक्सले ने कहा था कि जीवद्रव्य जीवन का भौतिक आधार है। नेक्स्ट कह रहा है प्लाज्मा झिल्ली का मुख्य कार्य है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन का जो मुख्य कार्य होता है वो क्या होता है? तो वो होता है, अब ये देखो प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या करती है कि पदार्थों के आवागमन का नियंत्रण करती है, सही बात है, सहायता प्रदान करती है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन झिल्ली क्या करती है, उसके प्लाज्मा को सहायता प्रदान करती है और उसकी आकृति आकार बनाए रखती है। तो हम कह सकते हैं उपर्युक्त इसका क्या हो जाएगा, सभी हो जाएगा, तीनों हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कह रहा है जंतु कोशिका के चारों ओर होती है, जो जंतु कोशिका होती है उसके चारों ओर क्या पाई जाती है ये पूछ रहा है। तो जंतु कोशिका के चारों ओर एक लचीली झिल्ली होती है। कैसी होती है? लचीली झिल्ली, जो मुख्यतः प्रोटीन और वसा की बनी होती है, ठीक है, जंतु कोशिका के चारों ओर। नेक्स्ट कह रहा है कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने दिया था? तो ये कोशिका सिद्धांत का जो प्रतिपादन दिया था वो हमारे कौन थे? श्लाइडेन नामक वैज्ञानिक थे। कौन थे? ये हो जाएगा आपका फर्स्ट, श्लाइडेन और श्वान, इन्होंने कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। नेक्स्ट कह रहा है प्रोटीन संश्लेषण होता है, यानी कि प्रोटीन सिंथेसिस। तो प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ पर होता है ये आपको बताना है। तो प्रोटीन का संश्लेषण जो होता है वो हमारा होता है एंडोप्लाज्मिक में। किस में होता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में प्रोटीन का संश्लेषण होता है। नेक्स्ट कह रहा है प्लाज्मा झिल्ली की औसत मोटाई कितनी होती है? तो प्लाज्मा झिल्ली जो होती है उसकी औसत मोटाई आपकी होती है सेवेंटी फाइव एंगस्ट्राम, ठीक है, प्लाज्मा झिल्ली की मोटाई सेवेंटी फाइव एंगस्ट्राम। नेक्स्ट कह रहा है स्तनियों में कौन सी कोशिका फैगोसाइटोसिस प्रदर्शित करती है? कौन सी कोशिका फैगोसाइटोसिस प्रदर्शित करती है? तो ये आपकी कोशिका हो जाएगी यहाँ पर ल्यूकोसाइट। कौन सी हो जाएगी? ल्यूकोसाइट ऐसी कोशिका होती है जो फैगोसाइट फैगोसाइटोसिस प्रदर्शित करती है। ये फैगोसाइटोसिस क्या होता है? कोई कोई कोशिका होती है जिसमें बाहर जो कोई एक पदार्थ भरा रहता है, ये कोशिका क्या करती है उसको अपने अंदर उसको अपने अंदर खींच लेती है, या इस तरह से उसको अपने अंदर इंजेक्ट करा लेती है, ठीक है। तो वही क्या कहलाता है हमारा फैगोसाइटोसिस, ठीक है। ये जो छोटे छोटे कण इसमें रहते हैं ये इसकी दीवार के अंदर और इस तरह से एक इस तरह का स्ट्रक्चर बन जाता है, ठीक है। तो इसी को कहते हैं हम फैगोसाइटोसिस, ठीक। नेक्स्ट हमारा कह रहा है द्रव मोजेक मॉडल प्रतिपादित करने वाले वैज्ञानिक का नाम। तो द्रव मोजेक मॉडल कौन से वैज्ञानिक ने प्र, प्र, प्रतिपादित किया था वो हमें बताना है। तो ये हमारे कौन से थे? सिंगर। कौन से थे? सिंगर एवं निक, निकलसन। तो इन्होंने द्रव मोज़ेक मॉडल को प्रस्तुत किया था या प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट हमारा कह रहा है ट्वेंटी, कह रहा है प्लाज्मा झिल्ली की संरचना का सबसे अधिक मान्य सिद्धांत क्या है? तो प्लाज्मा झिल्ली का एक ऐसा सिद्धांत जो सबसे ज़्यादा प्रचलित हो या सबसे ज़्यादा मान्य हो, तो हमारा कौन सा है? यही हो जाएगा द्रव्य मोज़ेक सिद्धांत। ऐसा प्लाज्मा झिल्ली का सिद्धांत था जो बहुत ही ज़्यादा प्रचलित था या बहुत ही ज़्यादा मान्य था, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कह रहा है ट्वेंटी वन, लाइसोसोम में पीएच मान होता है। तो लाइसोसोम का जो पीएच मान होता है वो कितना था? फाइव पॉइंट जीरो, यानी कि फाइव। तो इसका मीडियम कैसा हो जाएगा? लाइसोसोम का एसिडिक। कैसा हो जाएगा ये? एसिडिक मीडियम हो जाएगा इसका, ठीक है, अम्लीय। नेक्स्ट कह रहा है एंडोप्लाज्मिक, क्या है ये? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम किसके उत्पादन में सहयोग करती है? तो ये जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है ये इसका मतलब होता है प्रोटीन का संश्लेषण करना, तो प्रोटीन के उत्पादन में ये मदद करती है, ठीक है। कह रहा है गोल्जी कॉम्प्लेक्स का उदय किससे होता है, यानी कि गोल्जी कॉम्प्लेक्स का निर्माण किससे होता है? तो आपको इसका आंसर बताना है, क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा डी वाला है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्या हो जाएगा? एंडो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से गोल्जी कॉम्प्लेक्स का उदय होता है। चौबीस कह रहा है कोशिका में आत्मघाती थैली किस अंग को कहते हैं? तो आप जानते होंगे कि लाइसोसोम को आत्मघाती थैली कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा हो जाएगा लाइसोसोम में सबसे अधिक पाया जाता है। तो लाइसोसोम में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है? तो सबसे ज़्यादा इसमें पाया जाता है हाइड्रोलिटिक एंजाइम। ठीक, क्या पाया जाता है? हाइड्रोलिटिक एंजाइम। आंसर डी आपका यहाँ पर हो जाएगा। छब्बीस कह रहा है पादप कोशिकाओं में पाए जाने वाले गोल्जी कॉम्प्लेक्स यूनिट क्या है? तो पादप कोशिकाओं में ऐसी कौन सी यूनिट पाई जाती है गोल्जी काय की, ठीक है, वही पूछ रहा है। तो इसका आपका ये हो जाएगा डिक्टियोसोम्स। क्या हो जाएगा आंसर? सी आंसर हो जाएगा आपका डिक्टियोसोम्स। तो इसका आपका आंसर क्या हो जाएगा? डिक्टियोसोम, ठीक है, may not be save, answer हो जाएगा आपका डिक्टियोसोम। नेक्स्ट हमारा सत्ताईस कह रहा है उस कोशिका का नाम बताएं जिसमें लाइसोसोम नहीं पाया जाता है। तो लाइसोसोम किसमें नहीं पाया जाता है? आरबीसी, लाल रुधिर कणिकाओं में, ठीक है, लाल रुधिर कणिकाओं में जो है हमारा लाइसोसोम नहीं पाया जाता, ठीक है, ये डब्ल्यूबीसी में पाया जाता है, वाइट ब्लड सेल्स में।
नेक्स्ट कह रहा है लाइसोसोम की खोज किसने की थी? तो लाइसोसोम की खोज करने वाले वैज्ञानिक हमारे थे ड्यूब। कौन थे? Dube, Christian de Duve, Christian de Duve. Next कह रहा है लाइसोसोम में एटीपी संचित रहता है। तो लाइसोसोम में जो एटीपी है वो किस फॉर्म में संचित रहता है? वो हमारा रहता है जल अपघटनी एंजाइम में। कौन सी? जल अपघटनी एंजाइम फॉर्म में संचित रहता है। नेक्स्ट कह रहा है कोशिकाओं की परासंरचना का सबसे अच्छा अध्ययन किया जाता है। तो कोशिकाओं की परासंरचना का सबसे अध्ययन किसके द्वारा किया जाता है? तो ये हम कर सकते हैं सूक्ष्मदर्शी। किसके द्वारा? इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी के द्वारा आप इसका अध्ययन बहुत ही अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो था हमारा फर्स्ट यूनिट का, ठीक। अब हम बात करते हैं सेकंड यूनिट के एमसीक्यूज की। इसमें पहला कह रहा है एच टू ओ टू, इसको पेरोक्साइड कहते हैं, से संबंधित कोशिकांग है। तो पेरोक्साइड से संबंधित कोशिकांग कौन सी होगी? पेरोक्सिसोम हो जाएगी, ठीक है। दूसरा कह रहा है माइक्रोट्यूब्यूल्स भाग लेते हैं। तो जितने भी माइक्रोट्यूब्यूल्स भाग लेते हैं वो क्या बनाते हैं, किस में भाग लेते हैं? तो ये हमारे भाग लेते हैं कोशिका विभाजन में। किस में भाग लेते हैं? कोशिका विभाजन में। कोशिका विभाजन में माइक्रोट्यूब्यूल्स हमारे भाग लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है माइक्रोट्यूब्यूल्स अनुपस्थित होते हैं, यानी कि किसमें ये नहीं पाए जाते हैं, माइक्रोट्यूब्यूल्स किसमें नहीं पाए जाते हैं? तो ये आपके माइटोकॉन्ड्रिया में जो है नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है किस आर आर एन ए का निर्माण केंद्रक में नहीं होता है? तो ऐसा कौन सा आर आर एन ए, आर का मतलब होता है राइबोसोमल, ये स्मॉल आर लिखा है ribosomal, ribo S O M A L, ribosomal R N A, ठीक है, राइबोन्यूक्लिक एसिड का निर्माण केंद्रक में नहीं होता है। तो ऐसा आपका होता है फाइव एस आर एन ए, क्या होता है? फाइव एस, ये five S R R N A जो केंद्रक में नहीं बनता है। नेक्स्ट कह रहा है साइटोस्केलेटन किससे बनता है? तो ये जो साइक्लोस्केलेटन होता है वो आपका वो माइक्रोट्यूबल्स का भी बना होता है और माइक्रोफिलामेंट का भी बना होता है। तो हम कह सकते हैं कि उपर्युक्त क्या हो जाएगा हमारा दोनों, ठीक है, उपर्युक्त दोनों। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी संरचना केवल जंतु कोशिका में पाई जाती है? तो ऐसी कौन सी संरचना है जो केवल जंतु कोशिका में पाई जाती है, ठीक है, पादप कोशिका में नहीं पाई जाती है, केवल जंतु कोशिका में आपकी पाई जाती है। तो वो कौन सी हो जाएगी आपकी? सेंट्रियोल। क्या हो जाएगा? सेंट्रियोल, आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। सेंट्रियोल, सेंट्रियोल ऐसी संरचना है जो केवल जंतु कोशिकाओं में ही पाई जाती है। नेक्स्ट कह रहा है सेवेंटी एस राइबोसोम किस में पाए जाते हैं? तो ये जो सेवेंटी एस राइबोसोम्स होते हैं वो हमारे वो आपके पाए जाते हैं प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में। किसमें पाए जाते हैं? प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कह रहा है आठवां कि कोशिका के किस अंग में प्रकाश संश्लेषण पाया जाता है? तो आप जानते हैं कि क्लोरोप्लास्ट में जो है प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है, ठीक है, किसमें? प्रकाश क्लोरोप्लास्ट में। नेक्स्ट कह रहा है माइटोकॉन्ड्रिया को किसके लिए उत्तरदायी माना जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया का काम क्या होता है भाई? देखो, एनर्जी एटीपी के रूप में संचित रहती है और इलेक्ट्रॉन का परिवहन, ठीक है, ईटीएस और कोशिका श्वसन। तो हम कह सकते हैं कि इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया उपर्युक्त सभी के लिए उत्तरदायी होती है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन परिवहन, एटीपी उत्पादन और कोशिका श्वसन में। नेक्स्ट कह रहा है कि कोशिका में ऊर्जा का सिक्का किसे कहा जाता है? तो एटीपी को कोशिका में ऊर्जा का सिक्का कहा जाता है, यानी कि किसी किसी कोशिका में जो ऊर्जा बनती है वो किस रूप में रहती है? एटीपी में, ठीक है। एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट जो कि किससे बनती है? एडीपी से बनती है, ठीक है। एडिनो डाइफॉस्फेट से एटीपी, एडिनो ट्राइफॉस्फेट बन जाता है। नेक्स्ट हमारा कह रहा है अगला कह रहा ऑक्सी श्वसन एरोबिक रेस्पिरेशन होता है। ऑक्सी श्वसन श्वसन दो प्रकार का होता है, ऑक्सी अनऑक्सी। ऑक्सी श्वसन मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति में जो श्वसन होता है उसे हम कहते हैं ऑक्सी श्वसन, ठीक है। तो ऑक्सी श्वसन होता है, तो ऑक्सी श्वसन आपका किस में मिल जाएगा? तो यहाँ पर ऑक्सी श्वसन की अगर हम बात करें तो ये आपको मिल जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया में। किस में हो जाएगा? माइटोकॉन्ड्रिया में हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है क्रेब्स चक्र यानी कि क्रेब्स साइकिल, ठीक है, को कहते हैं क्रेब्स साइकिल्स को, और क्या कहते हैं, ठीक है, तो इसको टीसीए भी कहते हैं, ठीक है, ट्राइसिट्रिक एसिड, और इसको सिट्रिक एसिड भी कहते हैं, और इसको ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड भी कहते हैं। तो इसको तीनों नाम से जानते हैं, ठीक है, TCA, tricitric acid, citric acid चक्र और ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड। तो उपर्युक्त क्या हो जाएगा इसके सभी, ठीक है, सभी नामों से इसको जानते हैं। नेक्स्ट कह रहा है एक ग्राम ग्लूकोज को एरोबिक श्वसन द्वारा मेटाबॉलिज्म मेटाबोलाइज होने पर कितनी ऊर्जा आपको प्राप्त हो जाएगी? तो वहाँ पर एक ग्राम ग्लूकोज की बात कर रहा है, कितनी? एक ग्ला एक ग्राम ग्लूकोज से आपको कितनी ऊर्जा मिल जाएगी? ये मिल जाएगी आपको थर्टी एटीपी। कितनी? थर्टी एटीपी का निर्माण होता है एक ग्राम ग्लूकोज का शोषण होने में, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है माइटोकॉन्ड्रिया नाम किसने दिया था? तो ऐसा कौन सा वैज्ञानिक था जिन्होंने माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया था? तो ये वैज्ञानिक थे हमारे बेंडा। कौन थे? बेंडा। आंसर सी इसका हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है माइटोकॉन्ड्रिया में राइबोसोम का कौन सा प्रकार पाया जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में जो हमारा राइबोसोम का प्रकार है वो कौन सा पाया जाता है? ये पाया जाता है आपका सेवेंटी एस प्रकार का, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है माइक्रोट्यूब्यूल्स किस प्रोटीन के बने होते हैं? तो ये जो हमारे माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं, ठीक है, बहुत पतले पतले थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, तो ये किसके बने होते हैं, ठीक है, ये बताना है आपको।
तो माइक्रोट्यूबुल्स हमारे किसके बने होते हैं? ये बने होते हैं आपके ट्यूबुलिन के। किसके? ट्यूबुलिन के। ये सेकंड यूनिट। अब हम बात करेंगे थर्ड यूनिट के एमसीक्यूज की, ठीक है। थर्ड हमारा कह रहा है, कह रहा है स्प्लिसियो, स्प्लिसियोसोम किन कोशिकाओं में अनुपस्थित होते हैं? स्प्लिसियोसोम किन कोशिकाओं में अनुपस्थित होते हैं? तो ये आपके जीवाणु कोशिकाओं में नहीं पाए जाते हैं। स्प्लिसियोसोम जीवाणु कोशिकाओं में नहीं पाए जाते हैं। सेकंड कह रहा है ओकाज़ाकी फ्रेगमेंट देख देखे जाते हैं प्रायः किन में? ओकाज़ाकी फ्रे, जो फ्रेगमेंट होता है वो आपका किस में देखा जाता है, ये कह रहा है। तो ओकाज़ाकी जो हमारा फ्रेगमेंट होता है वो आपका रेप्लिकेशन में देखने को मिलता है। किसमें मिलता है? आंसर इसका सी हो जाएगा, रेप्लिकेशन। नेक्स्ट कह रहा है थर्ड, क्रोमोसोम की सोलेनाइड संरचना का व्यास होता है। तो क्रोमोसोम की जो सोलेनाइड संरचना होती है उसका व्यास कितना होता है? लगभग 300 एंगस्ट्रॉम। कितना होता है? 300 एंगस्ट्रॉम। नेक्स्ट कह रहा है केंद्रक छिद्रों यानी कि न्यूक्लियर पोर्स की आकृति होती है। तो इनकी आकृति कैसी होती है? अष्टफलकीय, ठीक है, ऑक्टाहेड्रल। इसमें आपको आठ फलक मिलती हैं, ठीक है, आठ फेसेस आपको इसमें देखने को मिलते हैं, तो ऑक्टाहेड्रल। कह रहा प्रोकैरियोटिक तथा यूकैरियोटिक कोशिकाओं में मुख्य अंतर प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में निम्नलिखित का न पाया जाता है। अगर हम दोनों में जब अंतर करते हैं तो कह रहा है प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में निम्नलिखित का ना पाया जाता है। तो ऐसा कौन सा है जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में ना पाया जाता हो? तो वो आपका हो जाएगा यहाँ पर केंद्रक कला। क्या हो जाएगा आंसर सी, केंद्रक कला, यही नहीं पाया जाता आपका प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है केंद्रक की खोज किसने की थी, यानी कि जो न्यूक्लियस होता है उसकी खोज किसने की थी? तो हम कह सकते हैं कि जो केंद्रक की खोज की थी वो हमारे वैज्ञानिक थे रॉबर्ट ब्राउन। आंसर ए इसका हो जाएगा। सेवेंथ कह रहा है साइटोप्लाज्म में स्वद्विगुणन करने वाले अंग हैं। तो साइटोप्लाज्म में कौन से ऐसे अंग हैं जो स्वद्विगुणन करते हैं? तो इसमें हम कह सकते हैं कि हमारा जो डीएनए होता है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक होता है, ये कैसा कर, ये क्या होता है? स्वद्विगुणन करता है, ठीक है, सेल्फ मल्टीप्लिकेशन इसमें होता है। नेक्स्ट हमारा कह रहा है कोशिका का नियंत्रण केंद्र क्या है? तो कोशिका का नियंत्रण केंद्र क्या होता है? ये होता है हमारा केंद्रक, ठीक है। कोशिका का नियंत्रण केंद्र क्या होता है? केंद्रक होता है। जिस तरह से हमारा मस्तिष्क होता है उसी प्रकार किसी कोशिका का केंद्रक उसका नियंत्रण केंद्र होता है। कह रहा है डीएनए में प्यूरिन होते हैं, तो डीएनए में जो हमारे प्यूरिन होते हैं वो कौन से होते हैं? वो होते हैं हमारे ग्वानिन और एडिनिन। क्या हो जाएगा आपका आंसर? बी हो जाएगा, ठीक है। प्यूरिन, प्यूरिन की अगर बात करें, प्यूरिन की अगर बात करें तो क्या हो जाएगा? डीएनए आरएनए। यहीं पर अगर आपसे बात कर ले पिरिमिडीन की, पिरिमिडीन की अगर यहाँ पर आपसे बात कर ले तो पिरिमिडीन में आपका क्या पाया जाता है? थायमीन पाया जाता है, थायमीन और साइटोसिन, टी और सी, ठीक है, डीएनए में। नेक्स्ट हमारा क्या है टेन, केंद्रिका का मुख्य कार्य क्या होता है? तो केंद्रिका का जो मुख्य कार्य होता है, केंद्र के अंदर भी एक छोटी सी संरचना आपको देखने को मिलती है, ठीक है, उसका कार्य क्या होता है? तो केंद्रिका का कार्य क्या होता है? केंद्रिका का कार्य होता है राइबोसोम का निर्माण करना। क्या होता है? आंसर सी उसका हो जाएगा, राइबोसोम का निर्माण करना। नेक्स्ट कह रहा है केंद्रिका न्यूक्लियोलस का सीमांत बना होता है। ये इस केंद्र के अंदर जो एक संरचना पाई जाती है उसे कहते हैं न्यूक्लियोलस। केंद्रिका सीमांत मतलब इसके सबसे बाहरी परत जो होती है वो किससे बना होता है? दोहरी झिल्ली से होता है, बिना झिल्ली से होता है। तो ये कैसा होता है? बिना झिल्ली का होता है। कैसा होता है? बिना झिल्ली का। आंसर डी हो जाएगा इसका, ठीक है। ट्रांसक्रिप्शन में प्रकाश संश्लेषण होता है, ट्रांसक्रिप्शन में प्रकाश संश्लेषण होता है। तो प्रकाश संश्लेषण ट्रांसक्रिप्शन में किसके द्वारा होता है? आरएनए के, ठीक है, किसके? आंसर डी हो जाएगा आपका आरएनए, राइबोन्यूक्लिक एसिड। नेक्स्ट कह रहा है डीएनए हेलिक्स में दोनों सूत्र किस बंध द्वारा जुड़े होते हैं? तो ये जो हमारा डीएनए हेलिक्स होता है इसमें ये जो दोनों हमारे सूत्र होते हैं ये आपस में ये कौन से बंध द्वारा जुड़े रहते हैं? तो ये हमारे हाइड्रोजन बंध द्वारा जुड़े रहते हैं। आंसर आपका क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट कह रहा कोशिका केंद्रक को किसने खोजा था? तो कोशिका का जो केंद्रक होता है उसकी खोज किसने की थी? उसकी खोज हमारे रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। किसने की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। आंसर सी आपका यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा पॉलीटीन गुणसूत्र की खोज किसने की थी? तो पॉलीटीन गुणसूत्र की खोज करने वाले वैज्ञानिक हमारे कौन थे? बाल बियानी। क्या थे? बाल बियानी थे, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है डीएनए द्विकुंडलन, डीएनए द्विकुंडलन, द्विकुंडलन की चौड़ाई कितनी होती है? तो यहाँ पर डीएनए द्विकुंडलन की चौड़ाई आपको ये देखने को मिल जाएगी, ये यहाँ से यहाँ तक की चौड़ाई, यहाँ से यहाँ तक की टोटल चौड़ाई कितनी होती है? ट्वेंटी एंगस्ट्राम। कितनी होती है? ट्वेंटी एंगस्ट्राम। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है जीन किस पदार्थ के बने होते हैं? तो जो हमारे जीन्स होते हैं वो किस पदार्थ के बने होते हैं आपको ये बताना है, ठीक है। जीन हमारे किस पदार्थ के बने होते हैं? तो जीन हमारे ये ध्यान रखना है आपको, ना वसा के होते हैं ना आरएनए के होते हैं, किसके होते हैं? डीएनए के होते हैं। आंसर वन हो जाएगा, ए हो जाएगा इसका, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट की खोज किसने की थी? तो जो डीएनए पॉलीमरेज होता है उसकी खोज किसने की थी? तो उसकी खोज की थी हमारे जो फोन वर्ग नाम के वैज्ञानिक थे, कॉरेनबर्ग, सॉरी कॉरेनबर्ग नामक जो वैज्ञानिक थे, इनने की थी डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट की खोज। नेक्स्ट हमारा है जाइगोट। जाइगोट में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो जाइगोट में अगर हम गुणसूत्रों की बात करें तो कैसा होता है? ये मल्टीपल होता है, ठीक है, दो गुणन पाए जाते हैं, ठीक है, दो गुणसूत्र पाए जाते हैं।
नेक्स्ट कह रहा है न्यूक्लिक एसिड बने होते हैं, जो हमारे न्यूक्लिक एसिड होते हैं वो किसके बने होते हैं, तो वो हमारे न्यूक्लियोटाइड से मिलकर न्यूक्लिक एसिड का निर्माण होता है। नेक्स्ट कह रहा है यूरेसिल पाया जाता है, क्या पाया जाता है, यूरेसिल आपका किसमें पाया जाता है, तो यूरेसिल की अगर हम बात करें तो यूरेसिल जो होता है हमारा वो आरएनए में पाया जाता है बच्चों, किसमें पाया जाता है, आरएनए में पाया जाता है, ठीक है, यूरेसिल, यूरेसिल और थाइमिन आरएनए में, ठीक। ये हमारा क्या होता है, पिरिमिडीन बेस होता है, P R Y M I D I N E, ये पिरिमिडीन बेस होते हैं, ठीक है, जो कि किसमें पाए जाते हैं, आरएनए में। कौन कौन से होते हैं ये हमारे, एक तो थाइमिन होता है, दूसरा कौन सा, यूरेसिल होता है। यूरेसिल किसकी जगह पे होता है, साइटोसिन की जगह पे होता है, ठीक है। अगर हम डीएनए की बात करें, डीएनए की बात करें तो उसमें क्या होता है, साइटोसिन और थाइमिन। अगर आरएनए की बात करें तो आरएनए में यूरे साइटोसिन की जगह पे क्या आ जाता है, यूरेसिल आ जाता है, ठीक है। बाकी वही हमारे चार नाइट्रोजन बेस होते हैं, ठीक है, एडेनिन, ग्वानिन, थाइमिन और साइटोसिन। और ये क्या आ जाता है, यूरेसिल। यूरेसिल आ जाता है हमारा साइटोसिन की जगह पे, किसमें, आरएनए में, ठीक है, डीएनए में साइटोसिन ही रहता है। नेक्स्ट हम बात करें कि गुणसूत्र शब्द प्रतिपादित किया था, जो गुणसूत्र है वो किसने प्रतिपादित किया था, तो वो हमारे एक वाल्डेयर नाम के वैज्ञानिक थे, उन्होंने प्रतिपादित किया था, जिनका नाम था डब्ल्यू वाल्डेयर, ठीक है। वाल्डेयर ने बताया था कि गुणसूत्र क्या होते हैं, उन्होंने इसको नाम दिया था, ठीक। नेक्स्ट कह रहा है गुणसूत्र महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जो हमारे गुणसूत्र होते हैं उनकी महत्वपूर्ण भूमिका किसमें निभाते हैं वो, उनसे उनमें क्या होता है, आनुवंशिकता को भी ये दिखाते हैं और उत्परिवर्तन को भी ये दिखाते हैं और भिन्नताएं भी ये बताते हैं। तो हम कह सकते हैं इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन को जाना जाता है, जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन होता है यानी कि उल्टा ट्रांसक्रिप्शन होता है उसको किस नाम से जाना जाता है, तो ये हम कहलाते हैं टेमिनिज्म। क्या कहलाता है हमारा आंसर सी, टेमिनिज्म। नेक्स्ट कह रहा है बराबर की भुजाओं वाले गुणसूत्रों को कहते हैं, यानी कि जिन जिन गुणसूत्रों में भुजाएं कैसी होती हैं, बराबर होती हैं, ठीक है, तो उनको हम क्या कहते हैं, तो वही कह रहा, तो उनको ऐसे गुणसूत्र जिनमें बराबर की भुजाएं होती हैं तो उन्हें हम कहते हैं मेटासेंट्रिक। क्या कहते हैं, मेटासेंट्रिक कहते हैं। नेक्स्ट कह रहा है पफ, ठीक है, पफ पाए जाते हैं, तो पफ किस में पाए जाते हैं, पफ हमारे गुणसूत्रों में पाए जाते हैं, ठीक है, किसमें पाए जाते हैं, पफ आपके गुणसूत्रों में पाए जाते हैं। लेकिन कौन से गुणसूत्र, ये भी गुणसूत्र है लैम्ब्रुश, ये भी गुणसूत्र किसमें पाए जाते हैं, पॉलीटिन गुणसूत्र में, किसमें, आंसर बी, पॉलीटिन गुणसूत्र में आपके पफ पाए जाते हैं। नेक्स्ट कह रहा है गुणसूत्र का अंतिम सिरा कहलाता है, गुणसूत्र का जो सबसे बाहरी सिरा, अंतिम सिरा होता है वो हमारा क्या कहलाता है, उसको हम कहते हैं टीलोमियर। क्या कहते हैं, टीलोमियर। आंसर डी आपका यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है आरएनए राइबोन्यूक्लिक एसिड का क्लोवर लीफ आकार संरचना का प्रारूप किसने प्रस्तुत किया था, जो आरएनए है उसका जो क्लोवर होता है वो लीफ आकार संरचना का होता है, ऐसा कौन से वैज्ञानिक ने कहा था, यानी कि किसने इसकी खोज की थी, तो ये आपके वैज्ञानिक थे डब्ल्यू आर डब्ल्यू हॉली। कौन से थे? आर डब्ल्यू हॉली थे, ठीक है, जिन्होंने आरएनए को लीफ आकार का बताया था, ठीक। नेक्स्ट क्या होता है? द्विकुंडलित डीएनए का व्यास होता है। जो हमारा द्विकुंडलित डीएनए होता है उसका व्यास कितना होता है? अभी आपने देखा था ट्वेंटी एंगस्ट्राम। कितना होता है? ट्वेंटी एंगस्ट्राम। आंसर ए हो जाएगा यहाँ से। आरएनए एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, तो जो आरएनए होता है वो महत्वपूर्ण भूमिका किसमें निभाता है आपको ये बताना। तो ये आरएनए का काम होता है प्रोटीन संश्लेषण का। किसका? प्रोटीन संश्लेषण। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी यहाँ से हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है सबसे अधिक, सबसे अधिक क्रोमोसोम पाए जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा क्रोमोसोम्स कहाँ पाए जाते हैं? ये आपके पाए जाते हैं ओलो, ओलोकैंथा में। किसमें? ओलोकैंथा में सबसे ज़्यादा क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट कह रहा है न्यूक्लियोसाइड में निम्नलिखित में से किस अणु के जुड़ने से न्यूक्लियोटाइड का निर्माण हो जाता है? तो न्यूक्लियोसाइड में कौन जुड़ता है जिससे कि न्यूक्लियोटाइड आपका बन जाता है? तो यहाँ पर अगर हम न्यूक्लियोटाइड में फास्फोरिक अम्ल को जोड़ दें, किसको जोड़ दें? फास्फोरिक अम्ल को जोड़ दें, तो आपका क्या बन जाएगा? न्यूक्लियोटाइड बन जाएगा, ठीक है। एच थ्री पी ओ फोर को अगर आप जोड़ दोगे तो आपका क्या बन जाएगा? न्यूक्लियोटाइड बन जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है आरएनए आनुवंशिक पदार्थ, आरएनए आनुवंशिक पदार्थ नहीं है, आरएनए आनुवंशिक पदार्थ नहीं है, किसमें नहीं है ये? ये आपका सुकेंद्रीय कोशिकाओं में आरएनए जो है एक आनुवंशिक पदार्थ नहीं होता है, ठीक है, सुकेंद्रीय कोशिकाओं में जिनमें उनका केंद्रक होता है। नेक्स्ट कह रहा है संवहन, ये संवहन, संवहन आरएनए यानी कि ट्रांसफर, क्या होता है? ट्रांसफर, ट्रांसफर आरएनए निम्न के बीच क्रियान्वित होता है, यानी कि ट्रांसफर आरएनए किन किन के बीच में क्रिया करता है? तो ये आपका क्रिया करेगा अमीनो अम्ल, अमीनो अम्ल और एमआरएनए, एमआरएनए, ठीक है, एमआरएनए, एमआरएनए को कहते हैं मैसेंजर, मैसेंजर आरएनए, जिसे हम संदेश वाहक क्या कहते हैं, कहते हैं, क्या कहते हैं? संदेश वाहक, जो संदेश वाहक, सॉरी वाहक, जो सूचनाओं को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है, ठीक है, तो संदेश वाहक, ठीक है। टीआरएनए किनके बीच में बताता है? अमीनो अम्ल और एमआरएनए, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है हिस्टोन पाई जाती है, हिस्टोन नामक जो प्रोटीन है वो किस में पाई जाती है? वो आपके गुणसूत्रों में पाई जाती है। आंसर डी आपको यहाँ से हो जाएगा, ठीक है, हिस्टोन प्रोटीन हमारे गुणसूत्रों में पाई जाती है। नेक्स्ट कह रहा है न्यूक्लियोसाइड में नहीं होती है, तो न्यूक्लियोसाइड में क्या नहीं होती है? तो हम कह सकते हैं कि फास्फोरिक अम्ल, क्या होता है इसमें? फास्फोरिक अम्ल आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा, ठीक है, न्यूक्लियोसाइड में फास्फोरिक अम्ल नहीं मिलेगा। न्यूक्लियोसाइड में जब हम फास्फोरिक अम्ल जोड़ देते हैं तभी वो क्या बन जाता है? न्यूक्लियोटाइड बन जाता है। तो हम कह सकते हैं कि इसमें फास्फोरिक अम्ल आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये आपका यूनिट थर्ड हो गई। अब हम बात करते हैं यूनिट फोर्थ की एमसीक्यूज की, ठीक है। तो आप इस वीडियो का पीडीएफ लिंक अगर चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जहाँ से आप इसकी पीडीएफ फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं और आप अच्छे से अपनी पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो चार यूनिट है हमारे, इन सभी के ऑब्जेक्टिव अगर आप पढ़ लेते हो अच्छे से तो आप काफ़ी हद तक कोई भी मतलब ऑब्जेक्टिव छोड़ कर नहीं आओगे, ठीक है। अब हम ये तो नहीं कह सकते कि हंड्रेड परसेंट सभी आ जाएगा, क्योंकि इन केस अगर आपका एक आधा चेंज हो गया तो आप कहोगे लो सर ने कहा था कि हंड्रेड परसेंट आएगा और यहाँ हंड्रेड परसेंट नहीं मिल रहा है देखने को। तो मैं श्योरिटी करूँगा कि मतलब मोस्टली आप यहाँ से अगर यहाँ से पढ़ लोगे तो मोस्टली आप सब लगा के आओगे, ठीक है। कोई भी एक आध ऐसा होगा जो कि आपके समझ में ना आए तो वो बात अलग है, लेकिन फ़िलहाल आप सभी कर दोगे, ठीक है। चलिए हम फोर्थ यूनिट देखते हैं। कह रहा है साइनेप्सिस कहाँ होता है, तो साइनेप्सिस जो होता है वो कहाँ पाया जाता है ये पूछ रहा है। तो ये आपका साइनेप्सिस मिल जाएगा आपको दो होमोलोगस क्रोमोजोम्स के बीच में, दो होमोलोगस, ठीक है, जिनका आकार कैसा होगा, सेम होगा, उनके बीच यहाँ पर ये जो होता है इसको हम कहते हैं साइनेप्सिस, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कह रहा है दो, कह रहा है ए सिंगल सेल को माइटोटिक सेल डिवीजन के द्वारा 128 सेल बनने के लिए कितनी बार सेल डिवीजन की आवश्यकता होगी। यानी कि कोई एकल सेल है जिसको माइटोटिक डिवीजन, तो ये जो माइटोटिक डिवीजन होता है आपका माइटोटिक सेल डिवीजन, इसका मतलब होता है कि एक सेल से दो बन जाएंगे एक बार में, ठीक है, यानी कि समसूत्री। क्या होता है, समसूत्री। एक सेल है तो एक से कितनी बन जाएंगी माइटोटिक द्वारा, दो, ठीक है, दो। अब इन दो से कितनी बन जाएंगी आपकी, चार बन जाएंगी, ठीक है, दो से कितनी बन जाएंगी, चार। तो हमारे पास कितनी है, एक सेल है, तो एक सेल को देखो, एक पहले एक थी, अब कितनी होंगी दो, फिर कितनी हो जाएंगी आपकी चार, फिर कितनी हो जाएंगी छः, फिर कितनी हो जाएंगी बारह, फिर कितनी हो जाएंगी चौबीस, एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, सॉरी सोलह से कितनी हो जाएंगी यहाँ पर बत्तीस, यहाँ हो जाएंगी बत्तीस, बत्तीस से आपकी कितनी हो जाएंगी चौंसठ, चौंसठ से आपकी कितनी हो जाएंगी एक सौ अट्ठाईस। हमें एक सौ अट्ठाईस पे ही जाना है तो कितना होगा एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो हम कह सकते हैं कि सात बार इसका सेल डिवीजन होगा। कितनी बार होगा, सात बार सेल डिवीजन होगा। आपका आंसर ये आ जाएगा, ठीक है। कह रहा है जैक स्टेट, जैक स्टेट पाथवे का संबंध है, तो जैक स्टेट जो पाथवे है हमारा, इसका संबंध किससे है आपको ये बताना है, ठीक है। जैक स्टेट पाथवे का संबंध किससे है, तो हम कह सकते हैं कि जैक स्टेट पाथवे है हमारा, वो क्या करता है, प्रतिरक्षा प्रतिरक्षण को भी दर्शाता है। नेक्स्ट क्या कह रहा है, एपो एपोप्टोसिस को भी दर्शाता है और हमारे कोशिका विभाजन को भी ये दिखाता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि हमारा क्या हो जाएगा, इसका आंसर उपर्युक्त सभी हो जाएगा, ठीक, उपर्युक्त सभी हो जाएगा, जैक जैक स्टेट, ठीक। नेक्स्ट कह रहा है कोशिका चक्र के नियंत्रण से संबंधित है, कोशिका चक्र के नियंत्रण से संबंधित है, तो कोशिका चक्र के नियंत्रण से क्या संबंधित हो जाएगा आपका, ये आपका देखो साइक्लिन्स भी होता है, सी डी के एस भी होता है और पी फिफ्टी थ्री जीन्स भी होता है। तो हम कह सकते हैं उपर्युक्त हमारा क्या हो जाएगा, उपर्युक्त सभी हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, कोशिका चक्र के नियंत्रण से। नेक्स्ट कह रहा है कोशिका चक्र में निम्नलिखित अवस्था होती है। तो कोशिका चक्र में देखो चार अवस्थाएं होती हैं, कौन सी होती है, जी वन भी होती है, एस भी होती है और एक एम होती है और एक आपकी जी टू होती है। तो ये चार अवस्थाएं होती हैं, ठीक है, कोशिका विभाजन में, जहां आपको जी वन दिखाई दे रहा है, एस दिखाई दे रहा है, जी टू दिखाई दे रहा है, एम नहीं है, कोई बात नहीं, तो ये क्या हो जाएंगे, सभी हो जाएंगे। अगर एम भी होता तो भी हमारी कितनी हो जाती, चार हो जाती सभी, ठीक है। तो वहाँ पर आपको पांच ऑप्शन मिलते देखने को। नेक्स्ट कह रहा है साइटोकाइनेसिस का अर्थ है, जो साइटोकाइनेसिस होता है उसका मतलब क्या होता है, उसका मतलब होता है साइटोप्लाज्म का विभाजन। क्या होता है, साइटोप्लाज्म का विभाजन साइटोकाइनेसिस कहलाता है। कह रहा है कैरियोसाइनेसिस का अर्थ क्या है, तो कैरियोसाइनेसिस क्या होता है, तो कैरियोसाइनेसिस क्या क्या होता है, न्यूक्लिक न्यूक्लियस का विभाजन। किसका होता है, न्यूक्लियस का विभाजन कैरियोसाइनेसिस कहलाता है। नेक्स्ट कह रहा है माइटोसिस के परिणाम स्वरूप क्या होता है, तो माइटोसिस के परिणाम स्वरूप आपको अभी हम, आपने क्या देखा था, क्रोमोसोम की संख्या कैसी रहती है, अपरिवर्तित रहती है। इसमें क्या रहती है, क्रोमोसोम की संख्या अपरिवर्तित रहती है माइटो किसमें, माइटोसिस में, ठीक है, माइटोसिस में। नेक्स्ट कह रहा है क्रॉसिंग ओवर अर्धसूत्रण की किस प्रावस्था में होता है, जो क्रॉसिंग ओवर होता है वो अर्धसूत्रण की कौन सी प्रावस्था में होता है, तो आप कह सकते हैं कि ये आपका ये हो जाएगा पैकीटीन अवस्था में। किसमें हो जाएगा, पैकीटीन अवस्था में। आंसर आपका सी हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट कह रहा है टेन, कौन सी प्रावस्था साइटोकाइनेसिस के बाद होती है, तो साइटोकाइनेसिस के बाद में ऐसी कौन सी प्रावस्था है जो आपको देखने को मिलती है, तो हम कह सकते हैं इंटरफेज ऐसी अवस्था है जो साइटोकाइनेसिस के हमें बाद में देखने को मिलती है। आंसर सी हो जाएगा आपका इसमें। कह रहा है कियाजमेटा कोशिका विभाजन के समय प्रदर्शित होता है, तो कियाजमेटा कोशिका विभाजन के समय किसमें प्रदर्शित होता है ये आपको बताना है। तो आप कह सकते हैं कि डिप्लोटीन जो होता है हमारा क्या होता है, डिप्लोटीन, इसमें कियाजमेटा आपका कोश कोशिका विभाजन के समय देखने को मिलता है, ठीक। नेक्स्ट कह रहा है साइनेप्सिस होती है, तो ये जो साइनेप्सिस होती है ये किसमें होती है, ये आपकी होती है जाइगोटीन, किसमें होती है, जाइगोटीन। तो आंसर आपके यहाँ से क्या हो जाएगा, बी देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है समसूत्री विभाजन माइटोसिस, जो अभी हमने देखा था समसूत्री विभाजन पाया जाता है, तो ये किसमें पाया जाता है, ये हमारा मोस्टली कायिक कोशिकाओं में होता है। किसमें होता है, कायिक कोशिकाओं में, ठीक है, फिजिकल फिजिकली कोशिकाओं में, जैसे गन्ना हो गया या जो हमारा गुड़हल है, इनकी टहनियाँ हम लगा देते हैं तो उनमें जो वो जम जाता है यानी कि अंकुरित हो जाते हैं, तो वही हमें किसमें मिलता है, कायिक कोशिकाओं में देखने को मिलता है। नेक्स्ट कह रहा है गुणसूत्र की बाह्य संरचना सूत्री विभाजन की अवस्था में प्रदर्शित होती है, तो गुणसूत्र की बाह्य संरचना सूत्री विभाजन की कौन सी अवस्था में प्रदर्शित होती है, तो ये आपकी होती है मेटाफेज। कौन सी अवस्था में, मेटाफेज अवस्था में। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका मेटाफेज।
नेक्स्ट कह रहा है क्रॉसिंग ओवर होता है, क्रॉसिंग ओवर होता है। तो अभी आपने देखा था कि क्रॉसिंग ओवर किसमें हो रहा था आपका, डिप्लोटीन में। किसमें हो रहा था, डिप्लोटीन में। आंसर ये हो जाएगा यहाँ से। नेक्स्ट कह रहा है समसूत्री विभाजन, जिसे माइटोसिस कहते हैं, ठीक है, समसूत्री विभाजन ये होता है। समसूत्री विभाजन किसमें होता है आपको ये बताना है। तो ये होता है आपका वर्धी कोशिका में। किसमें होता है, वर्धी कोशिका में आपको समसूत्री विभाजन देखने को मिल जाता है। यानी कि एक कोशिका से कितनी बन जाएंगी, दो, और दो कोशिकाओं से कितनी बन जाएंगी आपकी, चार कोशिकाएं बन जाएंगी, और चार से फिर आपकी कितनी बन जाएंगी, फिर आपकी बन जाएंगी ये आठ कोशिकाएं, और आठ से कितनी बन जाएंगी, सोलह बन जाएंगी, ठीक है। इसी तरह से आपका क्या हो जाएगा, माइटोसिस हो जाएगा। तो आज का वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं, ठीक है। हमने एक से लेकर फर्स्ट टू फोर्थ यूनिट का इसमें देख लिया है, ठीक। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे फोर्थ से लेकर एट तक, ठीक है। तो ये पार्ट वन रहेगा आपके लिए। और फिर मैं आपसे बताऊंगा कि आप अगर हमारे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपको हमारे सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें और आप सभी जो भी आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, वो अच्छे से उसकी तैयारी करते रहें। और साथ ही साथ एक लाइक का बटन भी आपको दिखाई देता होगा, वो भी दबा दीजिए, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए और अच्छे से पढ़ाने की कोशिश करते हैं जितना अच्छा हो सकता है, ठीक है। तो इसका लास्ट में कहना चाहूँगा, अगर आपको इसको पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहाँ से आप इस वीडियो को डाउनलोड करते हैं कर सकते हैं, ठीक है।